हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर प्रकाश हमारे YouTube channel Fortune Info Solution की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम कुछ नए अपडेट्स के साथ हाजिर हुए हैं और अपडेट है गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी से रिलेटेड। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, ये यूनिवर्सिटी दिल्ली की यूनिवर्सिटी है, न्यू दिल्ली की यूनिवर्सिटी है और इसकी काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन जो है उसकी ओपनिंग और क्लोजिंग डेट आ गई है। उसकी ऑफिशियल नोटिस, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी ipu.ac.in, इस पे आप जाके चेक कर सकते हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या नोटिस में अपडेट्स आई हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की इन्होंने डेट दे दी है और जो स्टूडेंट्स दिल्ली से हैं वो अवेल कर सकते हैं स्टेट कोटा। ये सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं कि जो स्टेट कोटा अवेल करना चाहते हैं वो दिल्ली के ही रहने वाले होने चाहिए और दिल्ली से ही उन्होंने 11th और 12th की पढ़ाई की होनी चाहिए। यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है उसे रेगुलरली चेक करते रहे, www.ipu.ac.in या ipu.admissions admissions.nic.in। ये दो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इन्हें रेगुलरली चेक करते रहें। और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे इनकी शेड्यूल आ गई है। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 8/10/2020 से स्टार्ट हो गई है और क्लोजिंग डेट 20/10/2020 है। जिन स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी ऑनलाइन फॉर्म फिल कर दिया है और 1200 रुपये का जो अमाउंट है ऑनलाइन एप्लीकेशन की पेमेंट कर दिया, उन्हें 1000 रुपीज़ और पे करनी है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए थ्रू नेट बैंकिंग, क्रेडिट या डेबिट कार्ड बैंकिंग। और जिन्होंने नहीं पे किया है उन्हें सबसे पहले 1200 रुपये की एप्लीकेशन फ़ी पे करनी होगी, प्लस 1000 रुपीज़ की participation fees, counselling participation fees, यानी कि टोटल 2200 रुपीज़ की पेमेंट नहीं करनी है through net debit credit banking. और इस चीज़ की डेट जो है वो 8 से लेके 20 अक्टूबर तक 11:50 रात में अवेलेबल है ये फैसिलिटी।
जिन स्टूडेंट्स को क्लेम करना है रिजर्वेशन वगैरह, वो प्रूफ उन्हें अपलोड करनी होगी, या स्टेट कोटा के लिए वो अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए उन्हें प्रूफ अपलोड करनी होगी। ये सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं। एडमिशन ब्रोशर जो है इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी की, उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप लोग जाके चेक कर सकते हैं ipu.ac.in या ipu.admissions.nic.in, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। SC ST OBC की अगर आपको फ़ायदा उठाना है तो उसके लिए आपको उसकी जो सर्टिफिकेट है वो गवर्नमेंट, दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा जो सर्टिफाइड सर्टिफिकेट्स हैं वो अपलोड करनी पड़ेगी राइट टाइम पे। वही सारी चीज़ें हैं दोस्तों कि अगर आप OBC से हैं या SC से हैं या ST से हैं या क्रीमी लेयर से हैं, नॉन क्रीमी लेयर से हैं, तो जो भी आपकी सर्टिफिकेट्स वगैरह हैं वो आपको at the time of counselling upload करनी होगी, देनी होगी कंसर्न्ड अथॉरिटी को, जिससे वो प्रूफ हो जाए कि आप इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। ACMS army college medical sciences के जो चिल्ड्रन हैं, army college of medical sciences में जो चिल्ड्रन पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो आर्मी पर्सनल के होने चाहिए, ex army personnel, war widows, widows of army, मतलब वही आर्मी के फैमिली के, आर्म फोर्सेस के फैमिली मेम्बर होने चाहिए। ये सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं। डिफेंस कैटेगरी के लिए भी उन्हें सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स देने होंगे। एलिजिबिलिटी सेटिस्फाई करनी बहुत ज़रूरी है, मैंडेटरी है। जो भी एलिजिबिलिटी है वो साफ लिखा हुआ है इसमें, इस चाहे वो कैटेगरी की एलिजिबिलिटी हो, चाहे वो स्टेट कोटा की एलिजिबिलिटी हो, उसके लिए जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स है वो बिल्कुल मैंडेटरी है। कैंडिडेट को एडवाइस किया जा रहा है कि as soon as possible, as early as possible apply कर दे। बहुत बार ऐसा भी होता है दोस्तों कि आप अप्लाई कर रहे हो, वेबसाइट हैंग कर गई, सर्वर हैंग कर गया, इंटरनेट ट्रैफिक बहुत हाई होने की वजह से सर्वर लो हो जाता है, कम्युनिकेशन नेटवर्क लो हो सकता है। तो इस चीज़ों को से बचने के लिए यूनिवर्सिटी पहले ही आपको एडवाइस कर रही है कि पहले से ही अप्लाई करके रखो, जो भी प्रोसेस है समय से पहले कर लो, ऑन टाइम कर लो, ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि लास्ट मोमेंट पे नेटवर्क इश्यूज़ आने के चांसेस हैं, सर्वर इश्यूज़ आने के चांसेस हैं, वेबसाइट हैंग कर सकती है, पेमेंट करने के समय में पेमेंट फंस सकता है, पेमेंट गेटवे फंस सकती है। तो ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। तो कोशिश करें कि पहले ही जो भी जहाँ भी अप्लाई करना है एप्लीकेशन, अगर इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना है तो जल्दी पहले डेट से पहले ही अप्लाई कर ले। बाकी सारी नॉर्मल चीज़ें हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पे फिर से इन्होंने क्लियरली लिखा है कि candidates claiming seat in Delhi region must have passed the qualifying examination 11th and 12th from any school or college located in Delhi only। मतलब आपको ये दिखाना होगा कि आप दिल्ली रीजन से बिलोंग करते हैं, स्कूलिंग आपने 11th 12th Delhi region से ही की है, इसलिए तभी आपको मतलब सीट मिल सकती है, आप क्लेम कर सकते हैं दिल्ली रीजन में सीट। ये नॉर्मल प्रोसीजर है दोस्तों, और ये हर जगह है, हर यूनियन टेरिटरी हर स्टेट में है। रजिस्ट्रेशन के लिए दोस्तों जिन स्टूडेंट्स ने रजिस्ट्रेशन नहीं की है, ipu.admissions.nic.in इस वेबसाइट पर जाके आप रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन होने के बाद जो क्या फर्दर प्रोसेस है ये यहाँ पे लिखी हुई है। आपको साइन इन करना है, पासवर्ड बनाना है, ऑथेंटिकेशन करना है, एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर डालना है, नेम डालना है, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, वो सारी वेरिफिकेशन होगी। तो ये सारी प्रोसेस इसमें दी हुई है। थोड़ा शॉर्ट कर रहा हूँ इसलिए क्योंकि ज़्यादा एक एक डिटेल्स में जाऊँगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। ये यहाँ पे भी इन्होंने सारी स्टेप्स वगैरह दी हैं, कैसे डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, रजिस्ट्रेशन फ़ी पेमेंट कैसे क्या करनी है, ईमेल, मोबाइल वेरिफिकेशन नंबर की प्रोसेस पूरी दी हुई है। ये आप देख रहे हैं। OTP वगैरह आएगी आपके ईमेल आईडी पे या फ़ोन नंबर पे। वही चीज़ जो इन्होंने पहले दी थी, 1200 newly registered candidates plus 1000 counselling participation fees. अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो 2200 टोटल फीस।
अगर आपने फ़ीस पे कर दी है और डेबिट और या क्रेडिट कार्ड के थ्रू और स्टेटस अगर ओके नहीं है, इसका मतलब ट्रांजैक्शन कैंसिल हो गया है और वो जो अमाउंट है वो रिफ़ंड हो जाएगा कंसर्न डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड, जो भी डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड आपने यूज़ किया है उसे जो कनेक्टेड अकाउंट है उसमें वापस चला जाएगा और उनको फिर से फ़ीस पे करनी पड़ेगी। तो ये देख लीजिएगा कि आप पेमेंट करने के बाद स्टेटस जो है वो ओके है कि नहीं। अगर ओके है तो मतलब आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो गया, अगर नहीं है तो नहीं हुआ है, आपको दोबारा एक बार करनी पड़ेगी। रेगुलर अपडेट्स के लिए जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं उन्हें चेक करते रहें। ये लिस्ट दी हुई है कंसर्न्ड अथॉरिटी के हेड्स की। ये है दोस्तों एनेक्सर ए, एनेक्सर बी, ये यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल क्या ग्रुप्स हैं वगैरह, ये सारी चीज़ें दी हुई हैं, लिस्ट दी हुई है। OBC list of OBC approved by SC ST OBC welfare department, कौन कौन से अप्रूव्ड ग्रुप्स हैं OBC की, वेलफेयर डिपार्टमेंट ने ये ऑफिशियल दी हुई है लिस्ट। तो बस ये हो गई दोस्तों, यहाँ पे ये एंड हो जाती है नोटिस। तो इस वीडियो में दोस्तों इतनी ही अपडेट्स हैं, ये नोटिस ख़त्म हो गई दोस्तों और बस इतनी ही अपडेट है इस वीडियो में। अगर आपको हमारा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव, हेल्पफुल, ज्ञानवर्धक और अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और जितना से जितना हो सके हमारे वीडियोस को शेयर करें ताकि आपको सारी अपडेट ऑन टाइम हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू मिलती रहे। और किसी भी तरीके की help, information, update, counselling guidance के लिए या पेड काउंसलिंग गाइडेंस के लिए कोई भी क्वेश्चन हो दिमाग में तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर्स दिए हुए हैं उस पर कॉल करें। इस वीडियो में इतनी अपडेट्स दोस्तों, अगले वीडियो में कुछ और न्यू अपडेट्स के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए this is doctor Prakash signing off from official YouTube channel Fortune Info Solution. Thank you.